आप देख रहे हैं स्टीवी लद्दाक आवाज घर घर के स्वागा थे स्वागा थे स्वागा थे स्वागा थे अपरा थे स्वागा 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 थे स्वा कि लोगों ने अब उसको सब सेंटर कहते हैं उसी तरह पीएसी है एंटी पीएसी है सब दिस्टिक होस्पेटल है या भुलोग लेबल पे डिस्टिक लेबल भी जितने भी मेडिकल सेंटर से वह सारा भी जून के एंडिंग तक एलेक्टिफाइड हो जाए ये इसलिए हमनी decision लिया क्योंकि आज 21st century में सभी लोग जैसे कि education में हम smart class के बात करते हैं डिजिटल education के बात करते हैं जब तक हमारे school electrified नहीं है तब तक हम digital के सबना नहीं दें तो ये बहुत बड़ा decision है और एक reformative state है health department में इसलिए ज़रूरी है अभी मोधी सरकार का एक नया scheme है national digital health mission जितने भी हर एक individual के health से related issues उसको digitalize करेंगे for example मानलो कारगिल district hospital हम एक मरीश देखाया और यहां से आपको सिरी नगर रेफार किया सिरी नगर से आपको देली रेफार किया आपको पूरा file उठा की जाना पड़ गया तो बहुत सारे file भूम हो जाता है बहुत सारे हमारे गाओं के बुजरूग लोग जो है काम पड़े लिखे लोग जो है खोड़े दे file को फिर नए ओपीडी से सीरू करना पड़ता है तो एक बहुत सारा medical record maintain करना बहुत ज़रूरी है मैंने आज से 10 साल पहले कौन सा दवाई खाया मुझे खुद को याद नहीं है मेरे पास record भी नहीं है तो नया दवाई डॉक्टर क्या recommend करें उसमें problem होते हैं तो उससे बहुत सारे problem होते हैं medical cases को लोगे तो ये सारा simple करने के लिए सभी हर एक individual का हर एक नागरीक का health record जो है medical record है वो digitalize का आज के date में सभी कारगिल के मैं बताना चाहता हूँ 90% लोगों का digital ये health mission के तहट ID बन चुका है अब उसमें क्या होगा मान लो कल को मेरा यहां treatment होगा शाकर बोलोग मेरा treatment होगा वहां पे मुझे क्या इलाज देते हैं फिर में यहां आँगा तो मैं अपने ID डलने के ID डलने से मेरा सारा record यहां मिल जाएगा फिर वो स्रीनगर में डेली में जहां भी जाए वो available हो यह बहुत बड़ा स्टेज है अपनी इसको और भी कमियाभी तरीके से ground पे पहुंचाने के लिए हमारे सभी medical institution जो है वो electrified होगा इंटरनेट से connected होगा तब जाके हम good governance जो है आंध तक हमारा लाक्ष है कि आंध तक हमारे सारे benefit वहां पहुंचे ऐसे बहुत सरी decision आज लिया मैं मेजर मेजर एक दो तीन बता रहूं आपको परदान मंतरी उजवाला योशना के तहट कारगिल में 19,019 लोगों को सिलेंडर पहुंचा दिया हमारे सरकार में बहुत बड़ा काम है यह उसी तरह old age pension में हर एक बंदे के account में जितना भी old age है जितना भी video है जितना भी differently able ह सब के account में पैसा पहुंचा दिया और 100% achievement है हमारे आज के department में यह सारा जो है पिछले बार मैंने meeting लिया हो नहीं था लेकिन मैंने वहां सब को target दिया next meeting में मुझे यह सारा progress चाहिए आज में बहुत मैं बहुत खुश हूं क्योंकि यह सारा achievement जो है हम सब के मेहनत से यह चल department देगा तो उसमें ज्यादा डीटेल आपको मिलेगा जब भी मैं करगिल आता हूं करगिल के बहुत जो है बड़े बड़े डिमांस पहले भी रहते थे आज भी है और खासकर दरास वालों को मैं बताना चाहता हूं महास रूप से बताना चाहता हूं मैं खित लदाक का पहल MP हूं आपके दरास के नाम बार बार मैंने पार्ली में में खड़ा होके बोला दरास को डिस्टिक देने के जरूरत है मैंने लिख के प्रैम मिनिस्टर साब को मेमरंडम दिया लदाक में आठ डिस्टिक करना है उसमें दरास को भी आलग से डिस्टिक बनाना है और मैं इस बात से दुख हूँ, कुछ लोगों ने अपने CSC फैदा देखने के लिए प्रेस कॉन्फरेंस करके पता नहीं क्या बोल रहा है अगर आप शवाशी नहीं दे सकते तो खिसे के टंग मत की चाहूँ, ना काम करने वालों को काम करने है अवाम को मैं शुक्रियादा करना चाहूँगा, दरास के आवाम के समझ में जल्दी आ गया आप लोगों ने वालेंटेर्ली प्रेस कॉन्फरेंस करके उनका मजब्बत दिया उनका कंडेम के लिए अपना जंडा बाटिये जनता पार्टी के साथ गढ़ने का अपनी निर्ने लिया इस डिसीजन को में स्वागत करता हूँ रोजीला टानल केवल दरास वालों का और केवल करगील वाले को नहीं है पूरे खित्ते लदाता है जब भी करगील के पॉलिटिक्स में हम देखे जो बी पार्टी हो नेशनल कांफरेंस हो, कॉंग्रेस हो, पिडिपी हो सभी पार्टी में चाहिए वो करगील के हो, जमु कश्मीर के हो या दिल्नी लेवल के कॉंग्रेस हो सबी लोगों ने जोजिला टानल, जोजिला टानल, जोजिला टानल करके कितना वोड लिया आप से लेकिन हम ने आप से एक वोड लिया और जोजिला टानल को देवाज हमने वदा किया, पूरे करगील के अवाम से वदा किया इसी बाजर के चोक से हमने वदा किया मैं खुद खड़ा हो कि मैंने बोला आप लोग वोट देखे देखिए और इसका प्रोग्रेस आपके आँखोंगे सामने हमारा टार्गेट है दोज़र चोबीस तक यह कंप्लीट हो जाए अगर हमारे साथ दे तो दोज़र चोबीस तक ऩतर्ता थाके तो में कौन कर रहे हैं यहां के जो नेशनल कॉंफरेंस कर रहा हैं यहां यहां के क्वारेस कर रहांं जाशी आउड़ा चिला और मोजी जी के सरकार कर रहा है जिए बारतीय जनता पाटिय कर रहा है मेंबर और पार्लिमेंट जम्याँ सिरिन अम्याल रात के 11-12 बजी उस टनल में गुज के प्रोग्रेस देखता है तो यहां के सारे पार्टी जो है खामोश है क्यों? कारगिल के तरकी नहीं चाहिए आगर कोई कारगिल के तरकी के साथ हो तो उन पार्टियों का मेरा यह साला है वो अवाम के सामने जाके बोलना चाहिए कि यह जोजीला टानल हमसे नहीं हो पाया भारतिय जनता पार्टी इसको कर रहा है यह कॉंग्रेस पार्टी बोलना चाहिए यह नेशनल कॉंफिरेंस बोलना चाहिए आज आप देखिए कारगील से लेके जांसकर के पादुम तक ये एनेश 301 12 मीटर का चोड़ाई पाकेश 123 में थोड़ा जमीन का दिक्कते आ रहे हैं वह हम समाचते लोगों के ग्रिबेंसिस है बाकी इतना बढ़िया रोट कौन कर रहे हैं बारतिय जनसाम बाटी के सरकार नर साधा क्यूति बाना कुछ लोगों को तकलीफ हुआ आज वही लोग यूति के बजट को लेकर गाओं-गाओं में बांड रहे हैं ये चांसलर का पेशा ये सरपांच का पेशा ये भीडी सी का पेशा पैसे ऑई किस नहीं देने वाला कौन है कौन है देनेवाला प्वोदी स बनी देखो तो जरिया आप तक पहुंचाने के लिए लेकिन सारे फंडिंग जो है दिल्ली से मोधी सरकाल लगा को इस बार भी बजट में पांच हाजर नौ सो अठावनजा करोड दे रहे हैं वही साथ करते हो मैं पूछना चाहूंगा यूटी बनने से पहले आपको डिस्टिक प्लाइन से या किसी भी स्टेट सेंपर से आप छोटा सक काम लेते हो पांच लाग के लिंग रोड बनाना है आपको पांच लाग हाथ में आने के लिए पंदरा साल लगता था लगता था कि नहीं लगता था पांच लाग मिलने के लिए पंदरा साल लगता था आज करगिल के सभी ठीका दरों को आप पुछिए आप ये डिपार्टमेन वाले बोड़े यार आपका पैसा पढ़ा है जल्दी लेलो हमें उपर से डाट पढ़ा है जल्दी इसको डिस्पोस करो ये दिखका थे आज तो इतने सारे तर्की केवाल पैसा ही नहीं अपने आइडेंटिटि हमारे का और किया पूर्की अडेंटी बलती आडेंटी टेंव ठीच शिंणा के अडेंटी ये दाद आरेयन का अडेंटीटिच उसको उबारने के लिए उसको रिवाइव करने के लिए आज बहुत सरे एक्टिविटी जो है ले डिस्टिक में भी और कारगिल डिस्टिक में भी चलता है पेले कहां होता है तो इसे बहुत सरे स्कीम्स अगर मैं यहां गिनते जाओं तो मुझे कम से कम तीन दिन तो में बगेर कागाज देखे आपको बता सकता हूं इसने सारे तर्की हो रहा है यह सारे जो है आवाम तक पहुंच रहा है और आवाम इसको समझ रहा है आवाम इसको समझ रहा है कि सरकार कौन है देली में इसका कौन काम करते हैं कहां से यह पैसा आ रहा है कहां से तर्की आ रहा है इसलिए आज आवाम हर रोज में सोशल मीडिय में देखता हूँ कभी आचे लीला जी जाके वहां से जोइन कर रहे हैं कभी आली मजास के जोइन होता है कभी बिलाद से कभी हुसें से कभी यहां से हमारे हर एक वरकर के जो है कोई ना कोई जोइन होते जा रहे हैं क्यूं हमने उसको पैसा दे के खरीद के तो नहीं लेना है हूँ हुऑ खुद बोले हैं हमने भारतिय जनटा पाटि में आना है मेरपेनि करके हम इसमें ले लो क्यूंकि यह पाटि आवां के पाटि यह पाटी में ऍरकी के पाट obsess बताना चाहूंगा है मजभ़ी नाम लेके इल्टा वल्टा सिहासत करनेवाला पाटी नहीं है ये पार्टी सब का साथ, सब का विकास और सब का प्रयास से जने वाले पार्टी है हम करगील में कोई भी क्या हो, सुन्नी हो, अले हदिस हो, अले सुन्नत हो, जो भी हो आप, बुंदिस्ट हो, जो भी हो हमें उससे मलड़ नहीं है हमें सkommen एक मतलब है करगील को हमने तर्की के रापे ले जाना है अगर इस बात से कोई सेमत है मैं आज भी आगा करना चाहूंगा जितने भी लोग है भारतिय जनता पाटी में आए जोइन करें बार्तिय जनता पार्टी का धामन्द हमें क्योंकि 2023 के काउंसिल एलेक्शन में बार्तिय जनता पार्टी करगिल में काउंसिल खड़ा करेंगे यह हम सबका विजन है यह हम सबका लक्ष है हम सबका टार्गेट है बारतिय जनता पार्टी का फुल फ्लेच करगिल में जब काउंसिल बैठेगा तो काम इस से ज्यादा स्पीड में जाएगा बहुत सारे सेंट्रल मिनिश्टर यहां आएंगे तब बहुत सारे पार्लिमेंटरी डिलिगेशन यहां आएंगे थोड़ा पॉलिटिकल सपोर्ट भी तो हमें चाहिए ना पॉलिटिकल सपोर्ट चाहिए क्योंकि यह सारा जो है पॉलिटिक्स इस पर काम कर रहा है आपने देकार ले में कितना मिनिश्टर आ रहा है कितना पार्लिमेंटरी डिलिगेशन आ रहा है क्यों आ रहा है क्योंकि वह कारगिल ले से भी आगे जाए बहुत तर्की करें यह मैं कहना चाहता हूं यहां पर जितने भी लोग आए खास कर मेडिया बंदूओं को मैं बहुत धन्यवत देता हूं आप लोगों के मद्यम से हमारा मेसेज जो है कारगिल के हर एक अवाम तक पहुंचाने का एक जरिया है बहुत बड़ा आप सबको शुक्रिया करता हूं और ज्यादा समय नहीं लोगा क्यूंकि इसके बाद मैंने यूनिवरसिटी केंपस में भी विजिट करना है यह मिडिकल सेंटर में भी जाना है फिर वहां कुछ अचली लिया का एक बहुत बड़ा ग्रूप जो है आज फिर लेकिन सबी लोग ने देखा चक्कने के बाद सबको मिटा लागा है क्यों ना तरकी हो रही इसका यह तो नहीं कना थे एक मेरे जसका वे शुशन के सर तो हम यह जाना जाए कि वह डिस्टिंग लेपे चल रहे है कि स्टेड लेवल पे चल रहर है। जहिर से बाद है लेटेन गवर्नर और्क मातूल साब का इनिशेटीव है। उनके नाम पे यूटी एड्मिनिस्टरेशन इसको और्गनेश कर रहा है इसका शुरू वाके ले से हो रहा है ले में जो स्टेडियम पिछले काफी सालों से बन रहा है उसी स्तार पे कारगील में भी नाया आइस होकी स्टेडियम रिंग बनाने जा रहा है जिसका केवल करेंगे जब यहां फिसिलिटी बनेंगे तो ले कारगील तो क्या पूरे हार जोन में चलाएंगे पूरे लदाग में चलाएंगे यह भी बताना चाहता हूं दोनों डिस्टिक्स के ब्लोग लेवल पे सब डिविजन लेवल पे 25 आइस होकी रिंग कंप्लीट हो चुके हैं 25 औ बनाने जा रहा है टोटल फचास आइस होकी रिंग दोनों डिस्टिक्स में बन रहा है तो जिस तरह और विशल ग्रोंड जो कारगील में बना रहे हैं जो एरपोर्ट के पास ही तो हमें सुनने बेर है कि वह सेक्सेस नीए वहां पर पानी नहीं निकाला जा सकता है आपको है कि हम आप पानी नहीं निकाल सकते हैं तो क्या उसमें टेंकर से पानी लेकि उसको एक जैसे भी करके दे आपको आइस होकी बना के देना हमारा कमिट्मेंट है जाहे हम जमीन खोटके दे पहाड़ खोटके दे टेंकर से दे जैसे भी दे आपको आइस होकी बना के देना हम करेंगे तो दूसरा कोश्चन नहीं ले पाएंगे मैंने आपको अदा किया आपके जरिया पूरे करगिल के आवाम को यहां LG काप से भी ज्यादा इंटरनेशनल लेवल की भी मेच होगा यह मैं बताना चाहूंगा अभी आप बता रहें फोरेज डिपार्टमेंट के साथ किसी का कोडिनेशन नहीं है अभी इश्यू आपने मेरे द्यान में लाया मैं आपको गरंटी देता हूं अलग से बेट किये कोडिनेशन बिठा है कि इ और बताएए